Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JavaScript के इंपॉर्टेंट Functions की Practical Implementation की। पिछले वीडियो में मैंने थियोरेटिकली आपको समझाया है, तो पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हो, उसमें आपको थियोरेटिकली समझ में आ जाएगा। प्लस इस वीडियो में आप प्रैक्टिकली कैसे उसको इंप्लीमेंट करोगे ये भी समझ में आ जाएगा। साथ ही इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि JavaScript के अंदर इंटरनल JavaScript कैसे लगाई जाती है, किस तरीके से आप JavaScript को इंटरनली इंप्लीमेंट करते हो। तो गाइस सबसे पहले मैंने एक फाइल बना रखी है यहाँ पर। ये मेरी फाइल जो है वो एक सिंपल डॉक्यूमेंट है एचटीएमएल का, और आप देख सकते हो इसमें हेड टैग है, बॉडी टैग है, एचटीएमएल टैग है। ये नहीं सिर्फ एचटीएमएल का एक डॉक्यूमेंट बनेगा और फिर इसके अंदर आप यूज करोगे स्क्रिप्ट टैग का। स्क्रिप्ट जो आपका टैग है वो क्लोज होगा या पेयर टैग कह सकते हो आप। इसमें क्या होगा कि आप क्या मेंशन करोगे, स्क्रिप्ट और टाइप। टाइप में क्या है, ये टेक्स्ट JavaScript. तो JavaScript टाइप की ये स्क्रिप्ट है और इसके अंदर आप जो भी अपना JavaScript का काम होगा वो करोगे। अब एज ए स्टैंडर्ड, एक स्टैंडर्ड कहता है कि आपको हमेशा JavaScript बॉडी के बाद लगानी है, यानी पेज के सबसे नीचे एचटीएमएल से पहले लगानी होती है। फिर आप कहीं पर भी JavaScript लगाओगे वर्क तो कर ही जाएगी, बट हम लोग एज ए स्टैंडर्ड फॉलो करेंगे और सबसे नीचे JavaScript को लगाएंगे। अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इंटरनल JavaScript लगी हुई है और इंटरनल JavaScript के अंदर हम लोग लगाएंगे अगर अलर्ट फंक्शन, तो वो क्या करेगा, इस पेज के लोड पर वर्क करेगा। क्योंकि JavaScript क्या है, JavaScript एक इवेंट ड्रिवन programming लैंग्वेज है और इवेंट ड्रिवन होने की वजह से कोई इवेंट होता है तब ये काम करता है। तो इवेंट इस पे क्या होगा, पेज लोड इवेंट। तो जैसे ही पेज लोड होगा तो ये एक इवेंट है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अलर्ट की। और अलर्ट क्या करता है, यूजर को एक अलर्ट दिखाता है। ये आपने काफी वेबसाइट्स पर देखा होगा, आप कहीं पर क्लिक कर देते हो तो एक अलर्ट बॉक्स आ जाता है, फिर आप ओके करते हो। तो ये हम कुछ इस तरीके का बनाएंगे। मैं इधर लिख देता हूँ एरर, ठीक है। तो ये एक अलर्ट दिखेगा और उसमें आपको एरर दिखेगा। अभी मैं इसको अगर सेव कर रहा हूँ यहाँ से और इसको करते हैं रन टू ब्राउजर, और ये ब्राउजर पे ओपन हो रहा है। जैसे ही आप देखोगे ब्राउजर पे ओपन होता है, यहाँ पर एक अलर्ट दिखता है। जैसे ब्राउजर पे ओपन होता है दिस पेज सेज करके एक अलर्ट दिखता है और आप ओके प्रेस करते हो तो हट जाता है। अब ये किसकी वजह से दिख रहा है, इसकी वजह से। अगर मैं इसको कमेंट कर दूं, कमेंट के लिए आपको क्या करना होगा, डबल स्लैश लगाने होंगे। सिंगल लाइन कमेंट के लिए आपको JavaScript के अंदर डबल स्लैश लगाने, और करता हूँ रिफ्रेश। अब आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पर ये ऐसा अलर्ट नहीं आ रहा, क्योंकि हमने JavaScript का जो अलर्ट था उसको हमने क्या कर दिया, कमेंट कर दिया। तो कमेंटिंग किस लिए यूज की जाएगी, कमेंटिंग तब यूज कर जाएगी तब जब कोई आप कोड चाहते हो कि वो वहां रहे बट वो एग्जीक्यूट ना हो। तो यहाँ पर ये मैंने कमेंट लगा दिया अलर्ट, और ये आप देख सकते हो। तो कमेंट्स का भी एक बड़ा फायदा है कि आप जब डीबगिंग कर रहे हो तब आप देख सकते हो कि कौन सा फंक्शन या कौन सी लाइन पर एरर आ रहा है, उसको कमेंट करके देख सकते हो कि आगे ये एरर ना आए तो आपको पता चल जाता है कि ये वाली पर्टिकुलर लाइन पर एरर है। तो कमेंट्स के लिए क्या यूज करना आपको, सिंगल लाइन कमेंट के लिए डबल स्लैश। तो ये बात हो गई हमारे अलर्ट की। तो अलर्ट क्या करता है, एक अलर्ट दिखाता है। अब नेक्स्ट फंक्शन की बात करते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट जो है वो मेरा है कंसोल डॉट लॉग, और ये क्या करेगा, आपके कंसोल पर, कंसोल पर क्या करेगा, एक मैसेज प्रिंट करेगा। कंसोल पर कैसे मैसेज प्रिंट करता है पहले मैं आपको दिखाता हूँ। कंसोल कहाँ होता है, इसको कमेंट कर लेते हैं।
रिफ्रेश, और यहाँ से आप देखोगे मैंने यहाँ क्या किया है, मैंने राइट क्लिक किया पेज पर और इंस्पेक्ट पे क्लिक किया तो ये इंस्पेक्ट बॉक्स खुल गया एक, और इंस्पेक्ट में आपको एक टैब दिखेगा यहाँ कंसोल, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ मैं। तो ये है आपका पूरा पेज का इंस्पेक्ट बॉक्स और इसमें आपको यहाँ पर कंसोल एक टैब दिखेगा। तो इस कंसोल पे आप क्लिक करोगे, अभी आप देख रहे हो कुछ नहीं है, यहाँ आप कुछ टाइप भी कर सकते हो। अभी कंसोल में कुछ नहीं है, बट कंसोल में मुझे कुछ लिखना है तो मैं कैसे लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ कंसोल डॉट लॉग की मदद से। तो कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डब्ल्यू एस क्यूब टेक। अब ये डब्ल्यू एस क्यूब टेक आपको कहाँ दिखेगा, आपको इस कंसोल पे दिखेगा। कब दिखेगा, जब आपका पेज रिफ्रेश होगा। तो मैंने पेज रिफ्रेश किया, आप देख सकते हो कंसोल डॉट लॉग दिख रहा है मुझे। अब कंसोल डॉट लॉग में आप क्या चीज़ें करवाते हो, कंसोल डॉट लॉग में वो चीज़ें आप रखते हो जिस पे आपको टेस्टिंग करनी होती है, यानी सिर्फ टेस्टिंग पर्पस की चीज़ें। ऑब्वियसली यूजर के लिए तो वहाँ कुछ रखना ही नहीं है, क्योंकि यूजर थोड़ी इंस्पेक्ट में जाएगा और कंसोल में देखेगा। यूजर कहाँ से देखेगा, यूजर सिर्फ स्क्रीन पर देखता है, बॉडी में देखता है। तो कंसोल में आप वो चीज़ें रखते हो जो आपको बाद में डीबग करनी है, डीबगिंग के लिए यूज करनी है, वो वाली चीज़ें आप कंसोल में रखते हो और कंसोल डॉट लॉग से प्रिंट करवाते हो। तो गाइज यहाँ तक तो कंसेप्ट हो गया हमारा कंसोल का। और अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हमारे अगले फंक्शन की। तो जो हमारा अगला फंक्शन है वो क्या करता है, document dot write. Document dot write की बात करता हूँ, पहले मैं लिख लेता हूँ सिंटैक्स और डॉक्यूमेंट डॉट राइट। अब मैं बताता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट क्या करेगा। आपके डॉक्यूमेंट पे कुछ लिखवाना है, डॉट राइट डॉक्यूमेंट पर कुछ लिखवाना है तो क्या करना पड़ेगा आपको, डॉक्यूमेंट डॉट राइट यूज करना पड़ेगा। क्या लिखवाना है, कौन सा डॉक्यूमेंट होता है, डॉक्यूमेंट का मतलब होता है आपका पूरा पेज, यानी ये पूरा आपका एक डॉक्यूमेंट है और इस पे कुछ लिखवाना है। डॉट राइट कहाँ काम करेगा, बॉडी के अंदर काम करेगा। अब बॉडी में आप जब इसको ऐसे नॉर्मली लिख दोगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट, तो ये बॉडी के अंदर सबसे ऊपर यानी टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर ये कुछ लिख के देगा। क्या लिख के देगा, जो आप चाहते हो। तो सपोज मैं यहाँ पर हेलो लिखूं तो मुझे हेलो लिख कर दे देगा। कहाँ लिखेगा, अभी आप देख रहे हो यहाँ पर कुछ नहीं है बॉडी पर। रिफ्रेश करता हूँ, ये यहाँ कोने में हेलो लिखा हुआ आ रहा है। किसी टैग के साथ लिखवाना चाहते हो तो टैग के साथ भी लिख सकते हो। जस्ट क्या करो, इसको एक टैग में एनक्लोज कर दो, एच वन, और ये हो गया एनक्लोज इस टैग में। अब क्या किया मैंने, एच वन टैग में एनक्लोज कर दिया। तो अब आप डिफरेंस देखोगे कि यहाँ पर एच वन टैग के अंदर ही हेलो लिखा हुआ आ रहा है, और अगर आप इसको इंस्पेक्ट करके देखते हो तो आपको पता चलेगा कि ये एच वन टैग यहाँ पर लगा हुआ है। एक्चुअली कहाँ से लग के आया ये, ये लग के आया आपके स्क्रिप्ट से, स्क्रिप्ट के थ्रू यहाँ पर ये आया हुआ है। ओके, और अगर इसके बाद आपको और भी कुछ चीज़ें लिखवानी है तो और भी एक यहाँ पर कंसोल डॉट ये आप, आप पर डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिख सकते हो आप, और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में यहाँ पर मैं ये लिख देता हूँ हेलो एवरीवन। तो अब ये एवरीवन कहाँ दिखेगा आपको, ये एवरीवन दिखेगा आपको हेलो के नीचे। तो आप देख रहे हो हेलो के नीचे एवरीवन मुझे विजिबल हो रहा है। तो ये हमारा क्या करता है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट डॉक्यूमेंट के अंदर यानी बॉडी के अंदर कुछ लिख के देता है हमको, जो हम चाहे लिख सकते हैं। अभी फिलहाल हम लोग बॉडी में रैंडमली लिखवा रहे हैं, बाद में हम लोग डिव स्पेसिफिक या एलिमेंट स्पेसिफिक भी लिखवा सकते हैं, यानी पर्टिकुलर एलिमेंट के अंदर लिखवाना है तो भी आप डॉक्यूमेंट डॉट राइट से लिखवा सकते हो। वो मैं फर्दर वीडियोज में आपको बताते जाऊंगा।
और ये हमारा हो गया डॉक्यूमेंट डॉट राइट फंक्शन। अब हम अगले फंक्शन पे चलते हैं। जो हमारा अगला फंक्शन है वो है प्रॉम्प्ट फंक्शन। प्रॉम्प्ट क्या करता है, प्रॉम्प्ट यूजर को एक प्रॉम्प्ट खुलवा कर देता है जिसमें वो एक मैसेज देता है यूजर को, प्लस उसको एक टेक्स्ट बॉक्स देता है जिसमें यूजर कुछ इनपुट कर सकता है। जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्लीज एंटर योर नेम, तो ये यूजर के लिए क्या खोलेगा, यूजर के लिए एक बॉक्स खोलेगा जिसमें ऊपर लिखा होगा प्लीज एंटर योर नेम, और जो दूसरा आर्ग्यूमेंट मैंने दिया है वो क्या करेगा, उस टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू लेके जाएगा। तो आप अगर इसको एम्प्टी रख रहे हो, जैसे अभी मैंने क्या किया एम्प्टी रखा है, तो वो जो टेक्स्ट बॉक्स आएगा उस बॉक्स के अंदर, प्रॉम्प्ट बॉक्स के अंदर, वो क्या होगा, एम्प्टी होगा। जैसे आप देखना अभी ये पेज रिफ्रेश किया है, यहाँ पर आ रहा है this page says please enter your name, और आप नाम एंटर करो, ओके या कैंसिल प्रेस कर दो। ओके प्रेस करोगे तो इसके ऊपर आप कोई टास्क करवा सकते हो, कैंसिल प्रेस करोगे तो उस पर आप कोई टास्क करवा सकते हो। तो ये टास्क जो है वो बाद में हम समझेंगे, फिलहाल मेन इंपॉर्टेंट क्या है कि प्रॉम्प्ट कैसे वर्क कर रहा है। प्रॉम्प्ट यूजर को एक मैसेज दिखाएगा प्लस उसके एक टेक्स्ट बॉक्स देगा। अब चाहते हो कि यूजर को पहले से कुछ इनपुट भी जाए, तो मैं जैसे यहाँ पर प्लीज एंटर योर नेम मैं डब्ल्यू एस क्यूब टेक लिख देता हूँ। तब देखना आप कि ये जो प्रॉम्प्ट बॉक्स अभी आप देख रहे हो ये कोड को चेंज करने से पहले का है, प्लीज एंटर योर नेम और टेक्स्ट बॉक्स एम्प्टी। रिफ्रेश करूँ तो welcome to W S cube पहले से लिखा हुआ दिखेगा आपको, ये डब्ल्यू एस क्यूब टेक जो है वो पहले से लिखा हुआ दिखेगा। और आप इसको हटाना चाहो तो हटा भी सकते हो, हटाकर आप सपोज खुद का कुछ लिखना चाहो तो लिख सकते हो। जैसे मैं हटा देता हूँ इसको यहाँ से, और जो अपना कुछ भी लिखना हो और ओके प्रेस कर दिया तो वो जो टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू है वो आप बाद में यूज कर सकोगे। तो गाइज ये तो बात हो गई प्रॉम्प्ट बॉक्स की। अब इसी तरीके का एक बॉक्स होता है जो आपको ओके और कैंसिल की परमिशन देता है, वो होता है कंफर्म बॉक्स। कंफर्म क्या करवाता है, आपसे पूछता है, कंफर्मेशन लेता है। जैसे do you want to log in, जैसे हो गया do you want to log in, और यूजर से क्या लेगा, कंफर्मेशन लेगा, क्या आप लॉग इन करना चाहते हो। तो यहाँ पर आएगा यूजर बोलेगा ओके और कैंसिल। यूजर अगर लॉग इन करना चाहता है तो ओके कर देगा, वरना कैंसिल करेगा। ये चीजें आपने कहाँ देखी होगी, ये चीजें आपने देखी होगी मोस्टली जब आप गूगल के किसी पेज पर हो, जीमेल के किसी पेज पर हो, कोई टास्क चल रहा है और आप कैंसिल करो, तब आप कैंसिल करो या किसी और पेज पर जाओ, तब वो ऊपर से एक प्रॉम्प्ट आता है do you want to cancel this task, तो आप येस और नो करते हो। Do you want to leave this page, आप येस और नो करते हो। तो वो किस इवेंट पे हो रहा है, किसी और जगह पर क्लिक करते हो आप, तब उस इवेंट पे वो आपको दिखाता है do you want to leave, do you want to cancel, आप येस नो करते हो। सो आई होप गाइस आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से ये इंपॉर्टेंट फंक्शंस वर्क करते हैं, किस तरीके से कमेंट लगाया जाता है और किस तरीके से हम लोग इंटरनल JavaScript यूज करते हैं। That's it for this video, thank you so much for watching.